Hello and good morning everyone. मेरा नाम है अजय जागलान। इजी इकोनॉमिक्स में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी सकुशल होंगे अपने घर पे। तो बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारे जो हाफ ईयरली एग्जाम्स थे वो अब पूरे हो चुके हैं, ठीक है। और उसके बाद उस हाफ ईयरली एग्जाम से पहले हम लोग अपना आधा सिलेबस जो हमारी माइक्रो इकोनॉमिक्स थी, जो आपकी बुक नंबर एक थी, वो हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। अब हमें स्टार्ट करनी है जो हमारी बुक नंबर टू है, जिसका नाम है statistics for economics, ठीक है। उसको हमें यहाँ पर कवर करना है बच्चे। और इस बुक को कवर करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने कुछ टॉपिक्स जो पहले बताए थे कि इसके अंदर से डिलीटेड हैं, उनके बारे में भी यहाँ पर इस वीडियो के अंदर बात करूंगा मैं। और उनके बारे में आपको मैं पहले भी एक स्पेशल वीडियो बना के समझा चुका हूँ। और स्टार्ट करने से पहले बच्चों देखो, जो हमारी बुक है वो कुछ इस प्रकार की दिखती है। जो आपकी statistics for economics है उसका फ्रंट पेज वीके पब्लिकेशन की वो बुक है, टी आर जैन उसके एक राइटर हैं, ऑथर हैं बच्चे, ठीक है। class 11th के लिए हमारी ये बुक है। तो दिखाता हूँ आपको मैं अब इसके अंदर जो चैप्टर हमें कवर करने हैं वो कौन-कौन से हैं। देखो भाई, आपको यहाँ पर ये चैप्टर कवर करने हैं बच्चे। देखिए आपके पास इस बुक के अंदर यहाँ पर टोटल थर्टीन चैप्टर हैं, पर जिसके अंदर से जो लास्ट थ्री चैप्टर हैं वो सीबीएसई ने पूरे के पूरे ओमिट करा दिए हैं बच्चे, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर सिर्फ दस चैप्टर ही कवर करने हैं, और जिनमें से जो चैप्टर, अ, फोर चैप्टर तक है, यहाँ पर आपके पास काफ़ी सारे थ्योरेटिकल चैप्टर हैं, और चैप्टर फिफ्थ टू एट्थ आप, अ, चैप्टर फिफ्थ टू टेंथ आपके लिए यहाँ पर प्रैक्टिकल चैप्टर हैं बच्चे, ठीक है। यहाँ पर आपको प्रैक्टिकली काम करना पड़ेगा। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं बच्चे, ये टॉपिक्स थे जो हमारे जो डिलीटेड किए गए हैं, उनको ध्यान से देख लेना। इनको हमें आज इस ईयर में, इस सेशन में कवर नहीं करना। आने वाले जो सेशंस होंगे वहाँ पर जैसे सीबीएसई की गाइडलाइंस होंगी वहाँ पर हम लोग वैसे उनको देख लेंगे, ठीक है भाई। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग चैप्टर अपने फर्स्ट के साथ, जिसका नाम है concept of economics and significance of statistics in economics. के इकोनॉमिक्स का कंसेप्ट किस प्रकार से है और उस इकोनॉमिक्स के अंदर उस statistics की इंपॉर्टेंस क्या है, क्या ज़रूरत है, हम क्यों इसको स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। इकोनॉमिक्स का कंसेप्ट आप सबके लिए पहले से क्लियर है, पहले से समझा चुका हूं मैं कि मतलब क्या होता है। और statistics को समझने से पहले देखो बच्चे, आपको इसका एक जर्नल का मतलब बता देता हूं मैं। मतलब इसका होता है जहां पर हम स्टडी करते हैं statistics में किन्हीं फैक्ट्स और फिगर की स्टडी करते हैं। अब ये फैक्ट्स और फिगर क्या होते हैं बच्चे? देखो फैक्ट्स होते हैं बच्चे हमारे लिए जो यूनिवर्सल ट्रुथ होते हैं कि ये तो सच्चाई है, इसके अलावा कुछ और सच्चाई नहीं हो सकती। जैसे सूरज पूर्व दिशा से उगता है, वो पश्चिम दिशा, पश्चिम दिशा में ही वो छिपता है बच्चे, ये एक फैक्ट है, इसको कोई नहीं बदल सकता भाई। दिन रात होते हैं, रात के बाद दिन होगा, दिन के बाद रात होगी, ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ है भाई, इसको कोई नहीं चेंज कर सकता। ऐसे ही हमारे पास इकोनॉमिक्स के अंदर काफ़ी सारे ट्रुथ हैं जो कभी चेंज नहीं हो सकते। और जो फिगर्स होते हैं, फिगर का मतलब होता है बच्चे जब आप किसी पॉइंट को उसकी एक न्यूमेरिकल टर्म में स्टडी करते हैं। फॉर एग्जांपल आप, आ, आपको पता है आप कहेंगे सर मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी है, एक तो ज़्यादा की बात करें हाई, या फिर आपको मुझे सर बहुत कम भूख लगी है, हाई या लो की बात की गई है, ठीक है, कार्डिनल और ऑर्डिनल की बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर। अगर हम उस चीज़ को ये कहें सर मुझे पाँच रोटियों की भूख है, मुझे छः रोटियों की भूख है, मुझे बीस रोटियां खानी है, मुझे पाँच गिलास पानी पीना है, मुझे पचास किलोमीटर चलना है, मुझे, आप नंबर की बात करें, ठीक है, नंबर्स में बात करते हैं, तब आप Statistics की बात करते हैं, आप फिगर की बात कर रहे हैं, फिर आपके पास एक पर्टिकुलर फिगर है ना किसी चीज़ को शो करने के लिए, तो वही पॉइंट्स की स्टडी हम लोग यहाँ पर करेंगे भाई, ठीक है। आगे कहता है कि इकोनॉमिक्स, वो आप सबको पता है इकोनॉमिक्स क्या होती है, और उस इकोनॉमिक्स में हमें पढ़ना है बच्चे कंज्यूमर क्या होता है। देखो ये चीज़ हम लोग पहले भी कवर कर चुके हैं, पर आपको एक बार हल्का सा फिर से रिवाइज करा देता हूँ। देखो कंज्यूमर कौन होता है भाई? कंज्यूमर होता है जो गुड्स और सर्विसेज को कंज्यूम करता है। जो प्रोड्यूसर जिन गुड्स को प्रोड्यूस करता है उनको कंज्यूम कौन करता है? कंज्यूमर कंज्यूम करता है भाई, ठीक है। कंजम्पशन क्या होती है? जो कंज्यूमर कंज्यूम करता है जिन वस्तुओं को, जिन गुड्स और सर्विसेज को वो कंज्यूम करता है, जो सामान उसने खरीदा है उनको वो इस्तेमाल करता है, जो इस्तेमाल का प्रोसेस होता है ना उसको कहते हैं कंजम्पशन भाई, ठीक है, क्योंकि वो उसने इस्तेमाल की गई है। और उस कंजम्पशन की हेल्प से वो क्या पूरी करता है? वो अपनी सेटिस्फेक्शन को पूरी करता है, वो अपनी विल पावर को पूरी करता है। जो सेटिस्फेक्शन पावर है ना उसकी, कि हाँ भाई मैंने दो रोटियां खाई है तो मेरा पेट भर गया, वो सेटिस्फेक्शन मिली है उसको। भाई मैं पचास किलोमीटर चला हूँ तो मुझे एक्सरसाइज, एक्सरसाइज की है मैंने, सेटिस्फेक्शन मिलती है उसको। उसने कुछ भी कंज्यूम किया है तो उसको सेटिस्फेक्शन फील होती है भाई, ठीक है। आगे कहता है सेम केस में प्रोड्यूसर कौन होता है? देखो जो गुड्स को प्रोड्यूस करता है, बनाता है, किन के लिए? कंज्यूमर्स के लिए, वो कौन कहलाता है? हमारा प्रोड्यूसर कहलाता है। और जो कंज्यूमर की कंजम्पशन को, उनकी सेटिस्फेक्शन को अचीव करने के लिए जिस प्रोसेस को वो बनाता है, यूज करता है, उसको कहते हैं प्रोडक्शन। प्रोडक्शन की हेल्प से ही किसी प्रोडक्ट को वो बाहर लेकर आता है भाई, ठीक है। और जो बाहर आता है उसको क्या कहते हैं? प्रोडक्ट कहते हैं भाई, ठीक है। आगे कहता है वो हमारे पास कि सेविंग्स क्या होती हैं। देखो भाई सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट की बात, यहाँ पर बात करता है वो इनकम की बात। एक हमारे, हमारी होती है बच्चे इनकम, हम कुछ भी काम करते हैं तो हमें बदले में कुछ ना कुछ इनकम मिलती है। उसी इनकम का कुछ हिस्सा, उसी इनकम का कुछ हिस्सा आप अपने पास सेव कर लेते हैं। सेव किस लिए करते हैं? भविष्य में कभी भी उसको इस्तेमाल करने के लिए, कभी बुरे समय में उसका इस्तेमाल करना पड़ जाए या अपने किसी काम को पूरा करने के लिए भी। कहता है ये इनकम का वो पार्ट है जिसको कंज्यूम नहीं किया गया जबकि उसको बचा के रख लिया गया, ठीक है भाई। और इन्वेस्टमेंट क्या होती है? कहता है इन्वेस्टमेंट एक एक्सपेंडिचर है, ठीक है, जो प्रोड्यूसर करता है, by the producer on the purchase of such assets which help to generate income. ऐसा, ऐसा खर्चा है इन्वेस्टमेंट जिसकी हेल्प से वो आगे और इनकम कमा सके, मतलब पैसे से पैसा कमाया जा सके। फॉर एग्जाम्पल, आपने कार खरीदी भाई, आपने अपने घर के इस्तेमाल के लिए कार खरीदी है तो आप उससे इनकम जनरेट नहीं कर सकते। आपने पाँच लाख रुपए लगाए हैं, एक कार खरीद ली, वो घर पे खड़ी रहती है आपके इस्तेमाल में, पैसा आपने लगा दिया, वो इन्वेस्टमेंट नहीं है भाई। इन्वेस्टमेंट होगी बच्चे जब आपने कार खरीदी है और आप उस कार के साथ बाजार में आप उसको टैक्सी के रूप में इस्तेमाल करते हैं, उससे और इनकम जनरेट कर रहे हैं, आप उससे पैसा कमा रहे हैं, तो वो आपके लिए इन्वेस्टमेंट है। आपने पाँच लाख रुपए लगाए हैं तो आप पाँच लाख के बदले अब हर रोज हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार जैसे भी चीज़ें होती हैं वैसे कमाते हैं। आपने दुकान की, दुकान की है, एक परचून की दुकान की है भाई, ठीक है, किराने की शॉप की है आपने, आपने दस लाख रुपए लगाए हैं, अब आप उसके बदले हर रोज कुछ ना कुछ कमा रहे हैं, वो इन्वेस्टमेंट है आपके लिए। आप, और वो भी असेट्स के ऊपर, जो असेट्स होते हैं ना उन पे जो खर्चा किया जाए जिससे हमें भविष्य में इनकम मिले, उनको कहा जाता है, उसको कहा जाता है बच्चे यहाँ पर इन्वेस्टमेंट, ठीक है। और जो भी हम खरीदते हैं, बेचते हैं, डिमांड करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, सप्लाई करते हैं, ठीक है, जितने भी काम होते हैं वो सब कहलाती हैं हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी। ऐसी एक्टिविटी जिनमें कुछ लेन देन हो रहा हो, सेल परचेज हो रहा हो, कुछ प्रोड्यूस हो रहा हो, कुछ कंज्यूम हो रहा हो, कुछ सेव हो रहा हो, कुछ इन्वेस्ट हो रहा हो, वो सब क्या कहलाती हैं हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी कहलाती हैं। अब देखो आप सब कहेंगे कि सर एक एग्जांपल के तौर पे बात करता हूँ आपसे मैं, ये लॉकडाउन लगा हमारे देश में कोरोना वायरस की वजह से, यहाँ पर क्या हुआ बच्चे, सब कहते कि भाई हमारे देश की इकोनॉमिक स्टडी, इकोनॉमिक जो इकोनॉमिक पावर थी हमारी वो कम हो गई है। कारण क्या बच्चे, क्योंकि इकोनॉमिक एक्टिविटी होना ही बंद हो गई थी, फैक्ट्रियां बंद हो गई थी, प्रोडक्शन बंद हो गई थी, कंजम्पशन भी कम हो गई, बंद तो नहीं हुई थी कंजम्पशन लेकिन काफ़ी मात्रा में कम हो गई थी भाई। लोग बाहर नहीं निकल रहे तो कंजम्पशन क्या होगी, लोग इधर उधर नहीं आ जा रहे थे, बसों में नहीं बैठ रहे थे, ऑटो में नहीं बैठ रहे थे, पेट्रोल पंप पे तेल नहीं बिक रहा था भाई, तो वो प्रोडक्शन सप्लाई कुछ भी नहीं हो रहा था भाई, तो इकोनॉमिक एक्टिविटी होना बंद हो गई थी, ठीक है। तो आप इसके एग्जाम्पल की हेल्प से इकोनॉमिक एक्टिविटी का महत्व जो इंपॉर्टेंस है वो पूरा समझ सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। आगे कहता है कि भी scarcity of the under current of economic problem and therefore of economics, कि जो हमारी इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या है भाई। देखो हम लोग जो हम लोगों ने माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ी थी उसकी स्टार्टिंग से हम लोग पढ़ते आ रहे थे इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या होती है। देखो बच्चे हमारे पास बेसिकली तीन प्रॉब्लम होती है कि हमें क्या प्रोड्यूस करना है, किसके लिए प्रोड्यूस करना है और किसके द्वारा प्रोड्यूस करना है या फिर कैसे प्रोड्यूस करना है, what to produce, how to produce and for whom to produce. ऐसी प्रॉब्लम हमारे पास होती है, ये चॉइस की प्रॉब्लम होती है कि हमें क्या चूज करना है, ठीक है। ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स है जिनके बारे में हमें यहाँ पर इस चैप्टर के अंदर पढ़ना है, ठीक है। ये तो बेसिक सा ओवरव्यू है जो मैं आपके यहाँ पर आपके लिए कवर कर रहा हूँ। जो एक्चुअल Statistics होगी वो नेक्स्ट चैप्टर से या इस चैप्टर की जो आने वाली वीडियोस होंगी उसमें स्टार्ट होगा बच्चे। यहाँ पर मैंने सिर्फ आपके लिए एक introduction की बात की है, ठीक है। सो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आपका पूरा लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for listening, have a great day.